हेलो एवरीवन, ये वीडियो है CMA Inter स्टूडेंट्स के लिए जो लोग अभी अपना ग्रुप वन का या फिर बोथ ग्रुप का एग्जाम दे रहे हैं। इस वीडियो में अपने बात करने वाले हैं कि आप कैसे अपना पेपर नंबर सिक्स फाइनेंशियल अकाउंटिंग का लास्ट डे में एकदम इफेक्टिव रिवीजन कर सकते हो, किस ऑर्डर में आप लोगों को चैप्टर्स रिवाइज करना चाहिए, कौन से चैप्टर में कितना टाइम डिवोट करना चाहिए, कौन से ऐसे टॉपिक्स है जो आप चाहो तो स्किप कर सकते हो, और लास्ट में ये भी बात करेंगे कि आप लोग जब अपना क्वेश्चन पेपर अटेम्प्ट करो तो आप लोग का क्या स्ट्रेटेजी रहना चाहिए और कौन से क्वेश्चन को पहले अटेम्प्ट करना चाहिए। ये कंप्लीट डिस्कशन अपने कम से कम टाइम में करेंगे, आप लोग के लिए बहुत ही इफेक्टिव वीडियो होगा, तो एंड तक जरूर देखिएगा। तो गाइस, सबसे पहले आप अपना सिलेबस को देखो। इंस्टीट्यूट ने सिलेबस को छह सेक्शन में डिवाइड किया है, सेक्शन ए से लेकर के एफ तक, और यहां पे मार्क्स का डिस्ट्रीब्यूशन भी सजेस्ट किया है। दो इंस्टीट्यूट ये मार्क्स का डिस्ट्रीब्यूशन एकदम रिलीजियसली 100% एक्यूरेटली फॉलो नहीं करता है, बट फिर भी बहुत हद तक फॉलो करता है, तो आप इस पे रिलाई कर सकते हो। तो आप लोग जब अपना रिवीजन स्टार्ट करो तो बेस्ट होगा कि आप ऐसे चैप्टर से, ऐसे टॉपिक्स के साथ में रिवीजन स्टार्ट करिए जिसमें लास्ट डे में रिवीजन इंपॉर्टेंट भी है और वो चैप्टर्स इंटरेस्टिंग भी है, एंड उससे कुछ ऐसे क्वेश्चंस आते हैं जो कि बहुत बड़े क्वेश्चन नहीं होते हैं, मतलब 14 मार्क्स का फुल फ्लेजेड क्वेश्चन नहीं होगा और ना ही 2-3 मार्क्स का क्वेश्चन होगा, मतलब उससे आप 6, 7, 8 मार्क्स का क्वेश्चन एक्सपेक्ट करते हो। तो आप देखोगे जब आप सारे सेक्शंस देखते हो तो बहुत ज्यादा चांसेस है कि सेक्शन ई और एफ, सेक्शन ई और एफ में ऐसे चैप्टर्स है जैसे लीज अकाउंटिंग में अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 19 आ गया, branch, department, insurance claim, hire purchase, और अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स में जो 6 अकाउंटिंग स्टैंडर्ड सेपरेटली है, मतलब टोटल 7 अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स है, उसमें से एएस 19 तो ये लोग लीज अकाउंटिंग में कवर कर दिया और बाकी बचा हुआ 6 अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स यहां पे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड के नाम से है। अब आप इसमें मार्क्स का डिस्ट्रीब्यूशन देखोगे तो 15%, 20%, around 35% of the syllabus is covered in these two sections. और ये दो सेक्शन में ऐसे चैप्टर्स भरे हुए हैं जिनसे 7 मार्क्स के क्वेश्चन आप एक्सपेक्ट कर सकते हो, जो कि थोड़े इंटरेस्टिंग चैप्टर्स भी है। एंड मोस्ट प्रोबेबली जब अपने क्वेश्चन पेपर अटेम्प्ट का स्ट्रेटजी डिस्कस करेंगे तो उसमें भी हम आपको यही बोलेंगे कि पहला क्वेश्चन या दूसरा क्वेश्चन जो आप अटेम्प्ट करो वो ऐसा अटेम्प्ट करना जो 6, 7, 8 मार्क्स का हो, मोस्टली वो 7 मार्क्स का क्वेश्चन होगा, राइट। तो अपने सबसे पहले ये देख लेते हैं कि आपको किस ऑर्डर में चैप्टर्स रिवाइज करना चाहिए और कितना टाइम डिवोट करना चाहिए। सबसे पहले सेक्शन ई में इंश्योरेंस क्लेम बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर है, अगर आपका किया हुआ है तो आपको इजी लगता होगा, तो ये आप फटाफट से रिवाइज कर सकते हो। अराउंड 45 मिनट से ज्यादा नहीं लेना चाहिए आपको। Same with hire purchase, 45 minute से ज्यादा आपको नहीं लेना चाहिए। ये भी एक इंटरेस्टिंग छोटा सा चैप्टर है।
डिपार्टमेंटल अकाउंट्स छोटा सा चैप्टर है, ए एस नाइनटीन भी छोटा सा टॉपिक है। तो ये सब में 45 मिनट से ज्यादा आपको आइडियली नहीं लेना चाहिए। ब्रांच अकाउंट क्योंकि थोड़ा सा बड़ा है तो आप इसमें 1 आवर 30 मिनट्स मतलब 90 मिनट्स के आसपास ले सकते हो। तो आप अगर ये टोटल टाइम डिस्ट्रीब्यूशन देखोगे तो अराउंड 4 टू 5 आवर्स में, विद इन 5 आवर्स आपका ये सारा टॉपिक कवर हो जाना चाहिए। अच्छा, इसके साथ में अपने ये भी बात करते चलेंगे कि आप लोग को ये चैप्टर्स, ये टॉपिक्स कहां से रिवाइज करना है। गाइस देखो, सबसे बेस्ट तो है अगर आप मार्क करके रखे हो, आप हाईलाइट करके रखे हो अपने कॉपी में कि आपको कौन-कौन से मेन पॉइंट्स है जो देखने हैं, कौन-कौन से ऐसे क्वेश्चंस है जो आपको रिवाइज करने हैं। अगर आपका मार्किंग किया हुआ है तब तो एकदम बेस्ट है, और नहीं तो फिर आ, मेरा जो Marathon सेशन में करवाया हुआ है, रिवीजन सेशंस में जो करवाया हुआ है, आप उसको एकदम उस पर रिलाई करके 100% आप उसको रेफर कर सकते हो। ये सारे इंपॉर्टेंट सेशंस का लिंक भी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप लोग उसको रेफर एकदम इजीली कर सकते हो। अगेन मैं रिपीट कर रहा हूं, अगर आपका अपना कुछ Revision strategy बनाया हुआ है कि कहां से रिवाइज करना है, कौन से ऐसे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, कौन से ऐसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है जो आपको रिवाइज करने हैं, वो अगर आपने मार्क पहले से कर रखा है तब तो वो तो बेस्ट स्ट्रेटजी है। बट आपको अगर कुछ नहीं समझ में आ रहा कि कहां से रिवाइज करें, कैसे रिवाइज करें, इतना बड़ा सिलेबस है, तो फिर आप लोग एकदम Marathon सेशन को रेफर कर सकते हो, थोड़ा स्पीड में देख सकते हो, जो बहुत ज्यादा इजी पोर्शन लगे उसको फटाफट स्किप करके भी देख सकते हो, राइट। तो आप लोग को सबसे पहले तो इस पोर्शन पे I think focus करना चाहिए। उसके बाद सेक्शन एफ में जो आपका अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स है, एस वन, टेन, इलेवन, ट्वेल्व, सिक्सटीन, ट्वेंटी टू, इसमें आप देखो ए एस वन बहुत ही छोटा सा टॉपिक है, ए एस इलेवन छोटा सा टॉपिक है, ट्वेल्व छोटा सा टॉपिक है। तो ये तीन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स में तो आप लोग को ट्वेंटी, ट्वेंटी फाइव मिनट से ज्यादा नहीं लेना चाहिए ईच अकाउंटिंग स्टैंडर्ड। जैसे ए एस वन तो पंद्रह से बीस मिनट में हो जाना चाहिए, ए एस इलेवन और ट्वेल्व, गाइज इलेवन का दो पार्ट है, इलेवन में एक पार्ट है फॉरेन ऑपरेशंस जो कि ब्रांच के साथ कवर हो गया, अदर देन फॉरेन ऑपरेशंस जो बचा हुआ पोर्शन है वो बहुत ही छोटा सा पोर्शन है। अगेन ये भी आपको फिफ्टीन ट्वेंटी मिनट से ज्यादा या फिर मैक्सिमम थर्टी मिनट से ज्यादा टाइम नहीं लगाना चाहिए, सेम विद गवर्नमेंट ग्रांट। थोड़े से बड़े एएस का अगर हम लोग बात करें तो ए एस टेन, ए एस सिक्सटीन और ए एस ट्वेंटी टू थोड़े से कंपैरेटिवली बड़े अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स है, इनमें आपको करीब करीब आधा आधा घंटा लग जाएगा। ट्राई करना टू, टू एंड हाफ आवर्स में ये पूरा का पूरा एएस वाला पोर्शन आप अच्छे से रिवाइज कर पाओ, राइट। गाइज अगर बहुत ज्यादा टाइम लग रहा हो किसी एरिया में, किसी पर्टिकुलर पोर्शन में, तो उसको स्किप करके आगे बढ़ना, because अगर आप लोग ये टाइमलाइन फॉलो नहीं करोगे तो लास्ट डे आप लोग का कुछ ना कुछ कोई इंपॉर्टेंट टॉपिक शायद छूट जाएगा। अगर आप एक दो सम नहीं रिवाइज कर पा रहे हो उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर आप बेसिक प्रिंसिपल्स देख चुके हो, अगर आप लोग कुछ बेसिक सम्स भी देख चुके हो, कॉन्सेप्ट रिवाइज कर चुके हो, एक दो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपने मार्क किया था वो देख चुके हो, तो फिर एक दो क्वेश्चन अगर छूट भी जाता है ना तो भी ज्यादा इंपॉर्टेंट ये नहीं कि वो एक दो क्वेश्चन पहले हो और उसके बाद आपका कुछ बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक बाद में छूट जाए। तो ये टाइमलाइन को आधा घंटा आगे पीछे, बट ये टाइमलाइन आप लोगों को फॉलो करना जरूरी है।
इसके बाद आप पार्टनरशिप, पार्टनरशिप वाले पोर्शन से 20% का वेटेज इंस्टीट्यूट ने बताया है। पार्टनरशिप के अंदर तो सर बहुत सारा टॉपिक है, जैसे आप देखो इसके अंदर आप लोग को एडमिशन, रिटायरमेंट एंड डेथ, फिर आपका डिसोल्यूशन, फिर आपका इंसॉल्वेंसी, फिर conversion of firm into a company, फिर अमालगमेशन ऑफ फर्म्स। तो गाइज इतना सारा टॉपिक है, तो सर क्या सारा का सारा कवर करना जरूरी है और अच्छे से कवर करें? गाइज इंस्टीट्यूट का आप अभी तक का अगर देखोगे क्या पैटर्न रहा है, तो मोस्ट ऑफ द क्वेश्चन जो आते हैं वो आते हैं एडमिशन, रिटायरमेंट एंड डेथ से, या फिर डिसोल्यूशन का जो इजी वाला बेसिक वाला क्वेश्चन होता है वो। न्यू सिलेबस में I think insolvency can also become an important topic. तो इसमें admission of a partner, retirement and death of a partner, dissolution and insolvency. I would advise कि आप पहले बस ये चार ही टॉपिक अच्छे से रिवाइज कर लो। कन्वर्जन ऑफ फर्म और अमालगमेशन ऑफ फर्म्स को आप लास्ट में रखना, अगर कर पाओ तो बढ़िया, छूट भी जाए तो कोई बात नहीं है। अगर ये आप स्किप भी कर दोगे तो देखो बैड लक का तो कोई अपने तैयारी नहीं कर सकते हैं, बट बहुत हाई चांस है कि कन्वर्जन या अमालगमेशन ऑफ फर्म से कोई क्वेश्चन नहीं आएगा। बहुत हाई चांस है कि जो पार्टनरशिप का पूरा का पूरा 20% वेटेज है वो इन टॉपिक से ही कवर होगा। तो आप अगर ये सारे टॉपिक्स के एक एक दो दो सम रिवाइज कर लो, पीवाईक्यूज के क्वेश्चन ही जो मेरा Marathon में करवाया हुआ है खाली उतना ही अच्छे से रिवाइज कर लो, तो that should also be good for you, that should also be enough for you. Alright, तो पार्टनरशिप में आपका 20% वेटेज कवर होता है। उसके बाद सेक्शन सी, सेक्शन सी में गाइज अगर आप एक भी क्वेश्चन पूरा सॉल्व करने गए रिवीजन के टाइम पर तो आपका बहुत ज्यादा टाइम जाएगा, इतना ज्यादा टाइम हमारे पास है नहीं। तो आपको क्या करना है, final accounts, NPO, incomplete records का हर एक सम का मतलब जो आपने मार्क किया हुआ है या फिर जो मेरा Marathon में करवाया हुआ है, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट एडजस्टमेंट्स पे फोकस करो, खाली जो हाईलाइट वाला इंपॉर्टेंट एडजस्टमेंट्स है, और दो तीन सम का एक बार अपने आप खाली माइंड में सोचो कि क्या क्या अप्रोच रहना चाहिए, कहां पे क्या फिगर्स जाएगा, कहां पे कैसे क्या नंबर जाएगा, कौन सा एरर होने वाला चांस है, ऐसा कौन सा एरिया है, खाली इसके बारे में अगर आप थोड़ा सा सोचोगे, दो तीन क्वेश्चन तीनों चैप्टर से दो तीन क्वेश्चन करके अगर आप प्रॉपरली देख लोगे ना, तो आपका ये पूरा का पूरा सेक्शन सी अच्छे से रिवाइज हो जाएगा। ये तीनों चैप्टर में से एक क्वेश्चन तो पक्का ऐसा है जो पूरा फुल फ्लेजेड 14 मार्क्स का आएगा ही आएगा, और उसके बाद उसके अलावा भी आप देखोगे मल्टीपल चॉइस में भी कुछ क्वेश्चंस आपका ऑब्जेक्टिव में रहेगा, कुछ एक क्वेश्चन इसके ऊपर कोई थ्योरी भी पूछ लेगा, तो this is also important area, इसमें भी 20% का वेटेज है, राइट। ये सब आप जैसे ही कवर कर लेते हो, यहां तक आप कवर कर लेते हो, आपको ऐसा लगेगा कि आपका सिलेबस ऑलमोस्ट पूरा रिवाइज हो गया, बिकॉज ये मेजर पोर्शन था सिलेबस का। मतलब आप ऐसे मान लो कि यही आपका ऑलमोस्ट पूरा सिलेबस है। ये बहुत छोटा सा पोर्शन है section B, consignment, joint venture और बिल्स ऑफ एक्सचेंज।
तो कंसाइनमेंट एंड Joint Venture में आप थोड़ा सा टाइम दे सकते हो, 30 मिनट्स करके, और इसमें 20-25 मिनट्स करके, उससे ज्यादा टाइम मत देना, एक एक दो दो सम बस देख लेना अच्छे से। और बिल्स ऑफ एक्सचेंज तो सर बहुत ही बेसिक टॉपिक है, इसका खाली पीवाईक्यू का एक क्वेश्चन जो मेरा Marathon में भी करवाया हुआ है, या फिर आप अपने आप से भी बस वो एक, एक या दो सम जो पीवाईक्यू से रिलेटेड है खाली वो देख सकते हो। सेक्शन ए में जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो है रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर, डेप्रिसिएशन भी, बेसिक्स। बेसिक्स में गाइस एक टॉपिक और कवर हो जाता है BRS, that is amended cash book also, BRS with amended cash book also, और उसके साथ बेसिक्स मतलब जर्नल लेजर ट्रायल बैलेंस। इसमें अब आप क्या देखोगे, खाली एक बार पलट के लास्ट में अगर टाइम मिला तो आप बेसिक्स थ्योरीज वगैरह थोड़ा सा देख लेना, सब्सिडरी बुक्स वगैरह देख लेना। अदरवाइज अगर टाइम ना मिले तो इस पोर्शन को स्किप कर देना, because अब आपके पास ये टाइम नहीं है कि आप बेसिक्स को अभी करो, राइट। रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर का एक दो सम, डेप्रिसिएशन का खाली जो अलग अलग मेथड्स है, straight line method, WDV method से जो सम बनता है, और अगर, अ, there is a change in the method of depreciation तो किस तरह से सॉल्व करना है। डेप्रिसिएशन वाले चैप्टर से अगर कोई सम आया तो बहुत हाई चांस है कि ऐसा क्वेश्चन आएगा जहां पर मेथड ऑफ डेप्रिसिएशन चेंज हो जा रहा है, एसएलएम से डब्ल्यूडीवी या परसेंटेज चेंज हो जा रहा है, राइट, रेसिडुअल वैल्यू चेंज हो जा रहा है, तो उसका अकाउंटिंग हम लोग प्रोस्पेक्टिवली करते हैं, उसके ऊपर एक या दो सम अगर आप देख लोगे तो that will be enough. Guys इस ऑर्डर में अगर आप पूरा सिलेबस रिवाइज करते हो तो that will be best, because आप स्टार्ट कर रहे हो इंटरेस्टिंग चैप्टर्स, छोटे चैप्टर्स के साथ, फिर ये भी आपका एक इंपॉर्टेंट पोर्शन है सेक्शन एफ बी, और उसके बाद आप कुछ बड़े चैप्टर्स में मूव कर रहे हो। लास्ट में जितना टाइम मिले छोटा-छोटा टॉपिक्स जो है वो भी आप जितना कवर कर पाओ कर लेना। बाई चांस अगर स्किप हो भी जाए, कौन-कौन सा टॉपिक है ऐसा जो स्किप हो भी जाए तो आपको ज्यादा टेंशन लेने का जरूरत नहीं है। कन्वर्जन ऑफ फर्म्स या अमालगमेशन ऑफ फर्म्स या फिर जो बेसिक वाला पोर्शन है, या अगर स्किप भी हो जाए तो टेंशन मत लेना। इनफैक्ट Joint Venture भी I would say कि अभी तक बहुत पॉपुलर नहीं रहा है as far as the numerical question is concerned. JV से ये लोग, अ, कोई ऑब्जेक्टिव टाइप का क्वेश्चन ही मोस्टली पूछते हैं। तो गाइज इस ऑर्डर में आप लोग इस टाइमलाइन को फॉलो करते हुए अराउंड लेस देन 15 आवर्स में कैसे अपना पूरा सिलेबस रिवाइज कर सकते हो, इसके बारे में अपने बात की है। क्या सोर्स रहना चाहिए वो भी अपने बात की है। आप कहां से रिवाइज करोगे सर? अगर आपने रेस्पेक्टिव चैप्टर्स के लिए मार्क कर रखा है कि आपको एग्जैक्टली कौन-कौन सा पॉइंट है आपने हाईलाइट कर रखा है, वो रिवाइज कर लो। कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अगर आपने खुद के लिए मार्क कर रखा है लास्ट डे रिवीजन के लिए तो वो सबसे इंपॉर्टेंट है, वही सबसे पहले करो। अगर आपको कुछ नहीं समझ में आ रहा, किसी भी पर्टिकुलर चैप्टर में नहीं समझ में आ रहा है कि कैसे क्या रिवाइज करें, तो आप लोग मेरा Marathon रेफर कर लो। अलग-अलग से चैप्टर का, जैसे Joint Venture का, जैसे अमेंडेड कैश बुक, एंड that BRS का uh, बहुत सारा सिंगल टॉपिक का भी वीडियो डाला हुआ है और फिर Marathon में तो सारा चैप्टर्स कवर किया हुआ ही है, तो आप लोग डायरेक्टली उस पर्टिकुलर पोर्शन में जाकर के वो वाले चैप्टर को Marathon से भी कवर कर सकते हो जिसमें इंपॉर्टेंट पीवाईक्यूज के क्वेश्चन भी कवर करवाए हुए हैं, राइट। अच्छा, अब बात कर लेते हैं कि सर आप लोग को क्वेश्चन पेपर कैसे अटेम्प्ट करना है। तो सर सबसे पहले आप देखो आपका पेपर पैटर्न क्या है। क्वेश्चन नंबर वन है, क्वेश्चन नंबर वन है जो थर्टी मार्क्स का कंपलसरी क्वेश्चन है, ठीक है। फिर question number two two eight, question number two two eight में सेवन क्वेश्चंस हो गया, ये सारे फोर्टीन फोर्टीन मार्क्स के क्वेश्चन है, फोर्टीन फोर्टीन मार्क्स के क्वेश्चन है। इसमें से आपको अटेम्प्ट करना है एनी फाइव, तो आप पांच क्वेश्चन अटेम्प्ट करोगे फोर्टीन मार्क्स का, तो आपका ये हुआ सेवेंटी मार्क्स, और ये तो थर्टी मार्क्स तो कंपलसरी है ही। तो सर आप लोग को पेपर कैसे अटेम्प्ट करना चाहिए? जैसे ही आपको क्वेश्चन पेपर मिले आपको सबसे पहले ये ऑब्जेक्टिव वाला पार्ट नहीं देखना चाहिए, ये तो एनीवेज आपको अटेम्प्ट करना ही पड़ेगा, और ऑब्जेक्टिव वाला पोर्शन सबसे पहला क्वेश्चन अटेम्प्ट करना भी नहीं चाहिए। सबसे पहले आपको कौन सा क्वेश्चन अटेम्प्ट करना चाहिए इसका बात कर लेते हैं sir. Out of the seven questions, वो पांच क्वेश्चन जो आपको अटेम्प्ट करना है, सबसे पहले तो आइडेंटिफाई करो, सबसे पहले तो आइडेंटिफाई करो कि सर कौन कौन सा, कौन सा ऐसा क्वेश्चन होगा जो आपको सबसे पहले अटेम्प्ट करना है। Question number two, question number three, फिर question number six and question number seven. ये चार क्वेश्चन में से गाइस फोकस करना, ये चार क्वेश्चन क्या तो टू या थ्री या सिक्स या सेवन, ये चार क्वेश्चन में से एनी टू सेलेक्ट करना, ट्राई करना कि इसमें से कम से कम दो हम लोग सेलेक्ट कर पाए। Any two question out of these four questions, मतलब आपको टोटल जो पांच क्वेश्चन सेलेक्ट करना है ना, पांच में से, इस पांच में से सबसे पहले ट्राई करना ये चार में से वो दो क्वेश्चन कौन सा होगा जो आप अटेम्प्ट करेंगे। ये चार में से कम से कम दो जरूर अटेम्प्ट करना, करना ही पड़ेगा, वो तो रादर आपके पास ऑप्शन ही नहीं है। ये चार में से आपको दो क्वेश्चन तो अटेम्प्ट करना ही करना है। ये चार में से वो दो कौन सा क्वेश्चन है जो आपको सबसे पहले अटेम्प्ट करना है, राइट। से फॉर एग्जांपल आपको लगता है कि क्वेश्चन नंबर थ्री है जो आपको सबसे बढ़िया से आता है, और फिर क्वेश्चन नंबर सेवन है जो आपको सबसे बढ़िया से आता है, तो आप सबसे पहले ये दोनों क्वेश्चन फोर्टीन फोर्टीन मार्क्स का ये ही अटेम्प्ट करना। सर ऐसा क्यों बोल रहे हैं? Because question number two, three, six और सेवन में कोई भी फुल फ्लेजेड फोर्टीन मार्क्स का क्वेश्चन ये लोग अभी तक नहीं पूछा है। मॉक पेपर भी अगर आप देखोगे, एमक्यूबी भी अगर आप देखोगे मॉडल क्वेश्चन पेपर, तो देखो पहले ये एमसीक्यूज है, उसके बाद क्वेश्चन नंबर 2 में सेवन सेवन मार्क्स का ब्रेकअप है। क्वेश्चन नंबर 3 में सेवन सेवन मार्क्स का ब्रेकअप है। फिर ये क्वेश्चन नंबर 4 देखो, फुल फ्लेजेड 14 मार्क्स का क्वेश्चन है, तो पहले सबसे पहला क्वेश्चन ये भी अटेम्प्ट नहीं करना चाहिए, इतना बड़ा क्वेश्चन। ना ही क्वेश्चन नंबर 5 अटेम्प्ट करना चाहिए क्योंकि वो भी एक फुल फ्लेजेड पूरा क्वेश्चन है 14 मार्क्स का। तो इसीलिए 5 और, अ, 4 और 5 हम सबसे पहले करने नहीं बोले। क्वेश्चन नंबर 4 और 5 आपको सबसे पहले नहीं करना चाहिए, ना ही आपको एमसीक्यू सबसे पहले करना चाहिए। फिर उसके बाद आप देखो क्वेश्चन नंबर 6 में भी अगेन सेवन सेवन मार्क्स का ब्रेकअप है। क्वेश्चन नंबर 7 में भी सेवन सेवन मार्क्स का ब्रेकअप है। क्वेश्चन नंबर 8 में भी बहुत सारा ब्रेकअप है, बट क्वेश्चन नंबर 8 अगर जरूरी हुआ, मतलब आपके पास कोई और ऑप्शन नहीं रहा तभी अटेम्प्ट करना, नहीं तो आप इसको अवॉइड भी कर सकते हो क्योंकि इसमें ये लोग ज्यादातर थ्योरी पूछते हैं। अगर आपको थ्योरी का क्वेश्चन का अच्छे से आइडिया है या फिर बहुत अच्छे से आपको, अ, आपने देखा हुआ भी है वैसा क्वेश्चन है, तब तो आपको डेफिनेटली क्वेश्चन नंबर 8 अटेम्प्ट करना चाहिए। अदरवाइज आपको ये ट्राई करना चाहिए कि अगर कोई न्यूमेरिकल क्वेश्चन बहुत अच्छे से आता है तो बेटर है कि वो अटेम्प्ट कर लो। हाँ, बट अगर मान लो बहुत ही टफ क्वेश्चन आ गया, न्यूमेरिकल क्वेश्चन 14 मार्क्स का क्वेश्चन में एक इतना एक इतना टफ क्वेश्चन है कि वो आप अटेम्प्ट कर ही नहीं सक रहे हो, या फिर आपको एकदम भी नहीं आ रहा है, आप अटेम्प्ट कर ही नहीं सक रहे हो, तब फिर तो ऑब्वियसली आप क्वेश्चन नंबर 8 का सहारा लोगे। But again question number 8 should not be your first question. तो आप जो पहला और दूसरा क्वेश्चन जो आप अटेम्प्ट करोगे, पहला और दूसरा क्वेश्चन जो आप अटेम्प्ट करोगे वो आइदर क्वेश्चन नंबर 2, 3, 6 या 7 में से है। इसमें से आप 2 क्वेश्चन अटेम्प्ट कर दो, तो पांच, पांच क्वेश्चन में से आपने पहला ये 2 क्वेश्चन अटेम्प्ट कर दिया। उसके बाद आपको अटेम्प्ट करना चाहिए एमसीक्यूज। नेक्स्ट आपको, नेक्स्ट आपको अटेम्प्ट करना चाहिए एमसीक्यूज। तो ये आपका 30 मार्क्स यहां पे ये कवर हो गया। उसके बाद ऑब्वियसली नेक्स्ट बेस्ट क्वेश्चन आपको कौन सा आता है, अभी भी तो और 3 क्वेश्चन अटेम्प्ट करना है ना 14 14 मार्क्स का। नेक्स्ट बेस्ट क्वेश्चन ऐसा कौन सा है जो आपको सबसे अच्छे से आता है, इसमें आप हो सकता है 14 मार्क्स वाला क्वेश्चन भी सेलेक्ट कर सकते हो। अब आप वो 14 मार्क्स वाला क्वेश्चन अगर दोनों क्वेश्चन अटेम्प्ट करना तो दोनों भी कर सकते हो, या फिर उसमें से एक ही करना तो वो भी कर सकते हो। फिर ये 3 में से अगर आपको लगता है कि ये, ये 4 में से आपने 2 क्वेश्चन पिक किया था, बट इसी 4 में से आपको लगता है तीसरा क्वेश्चन है जो आपको बहुत अच्छे से आता है, तो वो आप पहले अटेम्प्ट कर सकते हो, right. This should be your sequence, this should be, अगर मान लो ये चारों क्वेश्चन आपको बहुत अच्छे से आता है तब तो बेस्ट है ना, ये 4 क्वेश्चन बैक टू बैक अटेम्प्ट आप कर सकते हो। बट मेरा एडवाइस ये रहेगा कि इस 4 में से पहले 2 क्वेश्चन अटेम्प्ट करो, फिर एमसीक्यूज सारा अच्छे से कर लो, फिर इसमें से ये जो बाकी 2 क्वेश्चन बचा हुआ वो भी आप अटेम्प्ट कर सकते हो। आपके पास जो टाइम सबसे पहले क्वेश्चन पेपर मिलते ही रीडिंग टाइम जो मिलता है, उसमें पहला काम तो यही करना कि आप सबसे पहले सेलेक्ट करो कि वो पहला क्वेश्चन कौन सा है जो आप अटेम्प्ट करोगे, और वो पहला क्वेश्चन जो आप अटेम्प्ट करोगे वो वही वाला क्वेश्चन होना चाहिए जो आपको सबसे बढ़िया से आता है।
करेक्ट। आई होप आप लोग को एक फेयर आइडिया मिला कि आप लोग को किस तरह से पेपर अटेम्प्ट करना चाहिए। बस इतना दिमाग में रखना कि आप पहले ही एक नंबर मत सेट करके रखना अपने दिमाग में कि मेरे को तो 70 प्लस लेके आना है या फिर 80 प्लस लेकर के आना है, और फिर आप एक दो थोड़ा सा टफ सम अटेम्प्ट कर दो और ना बने तो आप पैनिक कर जाओ। एकदम बिल्कुल भी जरूरत नहीं है गाइज। अगर आप लोग अपना सिर्फ नर्व्स होल्ड करते हो, थोड़ा सा बैलेंस्ड तरीके से कंपोजर के साथ अगर एग्जाम देते हो तो पास होना तो बहुत ईजी है। बट ऑब्वियसली सिर्फ पास होना इंपॉर्टेंट नहीं है, आपको मार्क्स भी अच्छा स्कोर करना है। तो इसके लिए इंपॉर्टेंट है कि आप पहला दूसरा क्वेश्चन जो आपको सबसे बढ़िया से आता है वो अटेम्प्ट करिए। इसके वजह से आपको जो क्वेश्चन बहुत अच्छे से नहीं भी आ रहे होते हैं वो भी आप करेक्ट कर देते हो। एमसीक्यू के कुछ ऐसे क्वेश्चन जो शायद आपको याद नहीं आ रहे होते वो भी जैसे ही आप पहला 25-30 मार्क्स बहुत अच्छे से अटेम्प्ट कर देते हो वो भी आपको याद आ जाते हैं। अगर आप ये वाला स्ट्रेटेजी फॉलो करेंगे तो आप लोग देखोगे कि 50-55 मार्क्स तो आप बहुत इजीली स्कोर कर पाओगे, कितना ही टफ पेपर आ जाए, आपका भले ही एवरेज प्रिपरेशन हो। हाँ, लेकिन अपने को 65-70 तक जाना है तो थोड़ा सा अपना कंपोजर फॉलो आप मेंटेन करना और, अ, आप लोग सीक्वेंशियली अच्छे से क्वेश्चन पेपर अटेम्प्ट करोगे और पेपर भी थोड़ा सा इजी आया तो 70-75 मार्क्स एकदम इजीली आप स्कोर कर सकते हो। All the best guys, I hope आप लोग का एग्जाम बहुत ही बेहतरीन जाए। See you in the next video, thank you so much, bye.